हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत सही रहोगे। My name is CA Mahendra Bohra और आज हम लोग ABC analysis देखने वाले हैं ऑफ Income tax, राइट, जो कि 60 मार्क्स का होता है, 60 मार्क्स का होता है। इसका हम लोग ABC analysis देखेंगे। इसका मतलब क्या है, ए कैटेगरी के टॉपिक कौन से हैं, बी कैटेगरी के कौन से टॉपिक है, सी कैटेगरी के कौन से टॉपिक है। अगर ये चीज़ आप मेरे से एक महीना पहले मांगते, एक महीना पहले डिमांड करते कि सर ABC analysis दे दो, तो मैं बिल्कुल नहीं देता, क्योंकि मैं इस चीज़ के अपोजिट हूँ। मैं, मेरे हिसाब से ये चीज़ सही नहीं है। क्या सही नहीं है? क्योंकि टैक्स एक ऐसा पेपर है, कॉस्टिंग के पेपर में, अकाउंट्स के पेपर में ABC analysis बिल्कुल उस हिसाब से पढ़ना चाहिए, पर टैक्स में ये गलती आप करोगे तो जो दिसंबर 21 में लोगों की हालत हुई थी वो होने के पूरे चांसेस है। एग्जाम्पल देता हूँ, सेक्शन 9 है Income tax का, जो कि चैप्टर नंबर 2 के स्कोप ऑफ टोटल इनकम में income deemed to accrue and arise in India का कंसेप्ट है। उसमें 9(1 में 5 6 7 3 होते हैं, इंटरेस्ट होता है, रॉयल्टी होता है, एफटीएस होता है। मैंने मेरी क्लास में बहुत अच्छे से पढ़ाया था। बहुत सारे लोगों ने ऐसा किया कि इसमें से कौन सा पूछता है, फिर पास्ट एग्जाम देखा, बोला कि ये सी कैटेगरी का कंसेप्ट है, ऐसा लोग बोलते हैं, तो वो सी कैटेगरी में नहीं किया और वो एग्ज़ाम में आया था। ऐसी चीज़ें बहुत बार होगी और बहुत सारी चीज़ों में तो कंपटीशन ऑफ टोटल इनकम में ही घुसा के देंगे तो आपको छोड़ सकते ही नहीं हो। बट सिंस अभी एग्ज़ाम बाजू में आ चुका है अपने, आ, हो सकता है बहुत सारे लोगों ने लेट प्रिपरेशन किया हो, हो सकता है सिर्फ अभी आप रिवीजन पर्पस के लिए देख रहे हो, सो आप अभी इसको यूज़ कर सकते हो, ये हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। आ, तो सबसे पहले ए बी सी कैटेगरी से पहले अभी देखो ए बी सी कैटेगरी का सबसे बड़ा झोल क्या होता है, सबसे बड़े कभी भी चैप्टर 1 जो है बेसिक्स वाला, वो कोई आदमी बोलेगा ही नहीं ए कैटेगरी का है, क्योंकि पास्ट एग्जाम पेपर का रिकॉर्ड देखेंगे तो स्पेशली वो चैप्टर में से कुछ ऐसा खास पूछा नहीं जाता। बट चैप्टर नंबर 1 में टैक्स रेट दिया हुआ है, अगर आप टैक्स रेट्स बहुत अच्छे से नहीं करके जाओगे तो आप एक भी क्वेश्चन ढंग से नहीं सॉल्व कर पाओगे, खासकर जो बड़े वाले कंपटीशन ऑफ टोटल इनकम के होते हैं। तो मैं देखो बताने वाला हूँ एक कैटेगरी में चैप्टर 1 में एटलीस्ट दो चीज़ें करके चले जाना अच्छे से। एक तो सब चीज़ों का टैक्स रेट प्लस सरचार्ज का रेट, और जब सरचार्ज का रेट मैं बोलता हूँ तो मार्जिनल रिलीफ का भी कंसेप्ट आ जाता है, ये वाला पार्ट। और दूसरा पार्ट अपना आता है, सेकंड पार्ट आ जाएगा जो आपका प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर का कंसेप्ट है, उसका एक्सेप्शन दिया हुआ है। 4-5 केस में प्रीवियस ईयर का इनकम प्रीवियस ईयर में ही टैक्सेबल होता है। प्लस आपका एक सेक्शन है 115 BBE जो 75% टैक्स लगता है, cash credit, unexplained investment, unexplained money, वो सब वाला।
इतना पार्ट तो आपको अच्छे से चैप्टर वन से आना ही चाहिए। चैप्टर टू की जब मैं बात करूंगा तो इंडिविजुअल के रेसिडेंशियल स्टेटस में दो अमेंडमेंट आए थे पिछले साल, जो अभी तक प्रॉपर तरीके से एग्जाम में टेस्ट नहीं किए हैं। Section six one A, section six one A क्या बात करता है? सेक्शन सिक्स वन ए आपके लिए बात कर रहा है, सिंपल सी चीज़ बात करता है डीम्ड रेजिडेंट का, और दूसरा वो 120 डेज प्लस 365 डेज वाला कंडीशन है ना, वो वाला जो पॉइंट है, अगर इंडियन सिटीजन या person of Indian origin India में विजिट करने आता है तो अगर उसका फॉरेन इंडियन सोर्स का इनकम 15 लाख से एक्सीड होता है, वो वाला पॉइंट और ये डीम्ड रेजिडेंट वाला पॉइंट, इसके ऊपर रेसिडेंशियल स्टेटस का किधर ना किधर इंपैक्ट दिख सकता है एग्जाम में। सेक्शन नंबर नाइन को आप कभी नहीं छोड़ सकते, सेक्शन नंबर नाइन को आप कभी नहीं छोड़ सकते। सेक्शन नाइन में आठ नौ पॉइंट है, आठ पॉइंट है बेसिकली, आठों इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है? बिजनेस कनेक्शन वाला पॉइंट, उसके एक्सेप्शंस वगैरह थियरी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, नई नई लिमिट आई है उसके ऊपर कुछ एमसीक्यू पूछ सकते हैं, एजेंट वाले कंसेप्ट पे थियरी पूछ सकते हैं। इसके साथ साथ सैलरी डिविडेंड वगैरह कुछ नहीं, बड़े ही सिंपल सिंपल चीज़ें हैं। एक जो लास्ट है सेक्शन नाइन वन का एट्थ वाला पॉइंट, गिफ्ट वाला, वो भी अच्छा पॉइंट है, है कुछ नहीं, वो फिफ्टी सिक्स टू टेन का ही रेप्लिका है, बट नॉन रेजिडेंट के केस में उसके ऊपर एमसीक्यू वगैरह पूछा जा सकता है। और आपका interest royalty FTS last time पूछा है, फिर भी ये हमेशा इंपॉर्टेंट रहेगा। मैं यहाँ पे क्या करने की कोशिश करूँ, मैं आपको इन डिटेल ऐसा तो ओवरव्यू नहीं दे रहा हूँ कि चैप्टर वन का ये कर लो, चैप्टर, चैप्टर वन टू थ्री क्या है ए कैटेगरी का है, four five six B category का है, ये पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि क्वेश्चन सब मिक्स मर्ज होके बनेगा Income tax का, कोई ऐसा सेपरेट क्वेश्चन नहीं आ सकता। चैप्टर नंबर थ्री के तीन पार्ट थे। पहला पार्ट था एग्रीकल्चर इनकम, दूसरा पार्ट था आपका टेन डबल ए, और तीसरा पार्ट था other concepts, other exempt income बहुत सारी लिस्ट दी हुई थी। उसमें एक पोस्ट ऑफिस का कभी मत भूलना, पोस्ट ऑफिस का तीन हज़ार पाँच सौ वाला जो मिलता है, और भी बाकी सब कंसेप्ट है वो फटाफट हो जाते हैं, रिवीजन लेक्चर डाला हुआ है। साथ में टेन सिक्स, टेन सिक्स एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसमें तीन चार ऐसे सब क्लॉजेस है जिसमें आप नॉन सिटीजन होने ज़रूरी है तो आपको एग्जाम्पशन मिलेगा। टेन डबल ए अच्छा कंसेप्ट है, इजी, सबसे इजी मुझे तो यही कंसेप्ट लगता है। तीन फेजेस में आपको डिडक्शन मिलता है, ये अच्छे से कर लेना। एग्रीकल्चर इनकम में एक चीज़ आपको रटी हुई होनी चाहिए, रटी हुई होनी चाहिए, रटी हुई होनी चाहिए, वो परसेंटेज है ना, टी के परसेंटेज, कॉफ़ी के परसेंटेज, रबर के sixty forty, seventy five twenty five, sixty five thirty five, वो सब आपको याद होने चाहिए। और एग्रीगेशन ऑफ पार्शियल इंटीग्रेशन वगैरह जो कंसेप्ट है ना, वो वाला आपको अच्छे से आना चाहिए कि इनडायरेक्टली एग्रीकल्चर इनकम के ऊपर हम कैसे टैक्स लगाते हैं।
चैप्टर वन टू थ्री में नहीं नहीं तो यहाँ से आपको एग्जाम में आठ से दस मार्क्स दिखेगा हंड्रेड परसेंट। ये आप बहुत सारे लोग बोलते हैं चैप्टर वन टू थ्री क्या है, फालतू है, कुछ इतना वो नहीं है। स्कोप ऑफ टोटल इनकम और रेसिडेंशियल स्टेटस को बन मिला के ये लोग कुछ क्वेश्चन बना ही लेते हैं हंड्रेड परसेंट। एम सी क्यू इधर उधर से पूछा जाएगा और टेन डबल ए या एग्रीकल्चर इनकम के ऊपर जनरली क्वेश्चन आ जाता है, तो ये वाला पार्ट आपका स्ट्रांग होना चाहिए इतना एटलीस्ट चैप्टर वन टू थ्री में। Is it clear? Next आते हैं सैलरी हेड। इस बार पूरा का पूरा आपका ए कैटेगरी में रहेगा। उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है पता है अपना, अगर आपके पास मेरा नोटबुक है, अगर आपने मेरा मैराथन देखा है, मैराथन शायद आपने मेरे लिए मेरा देखा ही रहेगा, अगर आपने मैराथन देखा हुआ है तो जो नोट्स वो यूज़ किए हैं एग्ज़ाम पास में है, तो मैं ये सजेस्ट नहीं करता आप अपनी बुक चेंज करो, बट वो आप ऐप से मेरे वो बुक क्या कर सकते हो, ले सकते हो, एकदम कुछ सौ दो सौ रुपये नॉमिनल चार्ज रहेगा उसमें। तो उसका क्या होगा, आपको फटाफट रिवीजन में हेल्प हो सकती है। कंप्लीटली ऑप्शनल है, वो पूरा मॉड्यूल बेसिस पे बना है, मॉड्यूल भी यूज़ करना चाहो तो आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हो। उसमें ये बता रहा था चैप्टर फोर सैलरी में जो पीएफ वाला मेरी बुक में कंसेप्ट था, सब मैंने एक साथ किया है। पीएफ में आरपीएफ, एएसएफ, एजीएफ, ये सब जितने भी कंसेप्ट है ये आपको बहुत अच्छे से करने हैं, क्योंकि पीएफ वाले कंसेप्ट में अमेंडमेंट अच्छे खासे आए हुए। वो आपका वो बड़ा सा गंदा सा एक फॉर्मूला वाला अमेंडमेंट है, एक साढ़े सात लाख रुपए का लिमिट पिछले साल आया था। यहाँ पे क्वेश्चन पूछने के चांसेस बिल्कुल बनते हैं। Perquisite as it is always important है, परक्यूजिट पे क्वेश्चन बनेंगे, आ, कहीं ना कहीं तो परक्यूजिट का रोल पेपर में होने के चांसेस होते ही है। और साथ में आपके जो स्टार्टिंग के पॉइंट है ना, वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे ग्रेचुइटी हो गया, जैसे पेंशन हो गया, जैसे लीव एनकैशमेंट हो गया, जैसे वो चार पांच पॉइंट थे ना स्टार्टिंग में जो मैंने कराए थे, वो वाले क्वेश्चन को आप, वो वाले पॉइंट्स को आपको ध्यान देना है। ये सैलरी का क्या है, क्रक्स है बेसिकली, क्रक्स नहीं, ये एक कैटेगरी में सैलरी के टॉपिक है, बाकी अलाउंसेस, बेसिक्स वो सब, वो 89 का रिलीफ, ये सब आपको क्या करना है बी कैटेगरी समझ के कर लोगे। पर करना देखो, छोड़ना तो कुछ नहीं है, मैं कभी रिकमेंड नहीं करता, बट एग्जाम नज़दीक है इसके लिए मैं बता रहा हूँ। फिर पीजीबीपी पे मैं पहले आना चाहूँगा, हाउस प्रॉपर्टी से पहले। देखो पीजीबीपी में डेप्रिसिएशन पे तो क्वेश्चन आप समझ के चलो बहुत बार आता है, और इसके ऊपर एमसीक्यू भी बनने के पूरे चांस होते हैं, क्योंकि बहुत अच्छी चीज़ें इसमें पूछी जा सकती है। डेप्रिसिएशन का सेक्शन 115 बीएसी के साथ टाई अप हो सकता है, जिसमें आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन का बेनिफिट नहीं मिलता, पता है, वो वाला एक समझ के रखना कंसेप्ट। उसके साथ आपका तीन चार सेक्शन में से एक सेक्शन पे क्वेश्चन बन सकता है। सबसे पहले 44 A B, 44 A D, 44 A D A, 44 AE, ये क्या है? 44 ए बी है ऑडिट, 44 ए डी है आपका presumptive for business, presumptive for professional, presumptive for transportation. 100% नहीं है कि आएगा ही आएगा, फ्यूचर देखो कोई नहीं बता सकता। मैं सिर्फ एक कैटेगरी जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनकी बात कर रहा हूँ, यहाँ से पूछने के चांसेस है। साथ में एक सेक्शन 36 में बहुत सारे पॉइंट है, उसमें से कुछ पॉइंट को टेस्ट किया जा सकता है। सेक्शन 48 टू और सेक्शन 48 थ्री, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक तो रिलेटिव वाला और एक कैश ट्रांजैक्शन वाला। कैश ट्रांजैक्शन में कौन-कौन से मोड ऑफ पेमेंट अलाउड है वो आपको पता होना चाहिए, वो तो सर पता ही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और उसके साथ इंपॉर्टेंट एक चीज़ और, वो 40 बी में जो रेम्यूनरेशन निकालते हैं ना पार्टनरशिप फर्म के, कितना पार्टनर को मैक्सिमम रेम्यूनरेशन दे सकती है, 90% और 60% वाला, वो एक कंसेप्ट आपको अच्छे से आना चाहिए। इसके साथ कुछ बात करें तो 35 का साइंटिफिक रिसर्च, सेक्शन 35 एडी का स्पेसिफाइड बिजनेस, स्पेकुलेटिव बिजनेस का लॉसेस के साथ क्या ट्रांजैक्शन वो वाला पार्ट, बस ये कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है। देखो ऐसे तो पूरा पीजीबीपी मैं यहाँ पे लिख दूंगा, सब कुछ ही इंपॉर्टेंट है, बट ये कुछ कोर चीज़ें हैं जिसके कंसेप्ट आपको क्लियर होने चाहिए। फिर जब मैं पीजीबीपी बोलता हूँ तो दो चैप्टर में इसी के साथ गिन लेता हूँ, एक होता है क्लबिंग, एक होता है सेट ऑफ। सेट ऑफ और क्लबिंग, देखो क्लबिंग का मतलब क्या है, 10 पॉइंट है। अगर 10 पॉइंट आपको आते हैं तो आपको क्लबिंग आता है, 10 पॉइंट नहीं आते हैं तो आपको क्लबिंग नहीं आता। बड़ा ही सिंपल सा चीज़ है। अगर 10 पॉइंट आते हैं तो आपको क्लबिंग आता है, 10 पॉइंट नहीं आते। ऐसा करके मैंने रिवीजन कराया था, मैं हमेशा ऐसे ही पढ़ाता हूँ। 10 में से 3 पॉइंट बड़े ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला है माइनर चाइल्ड वाला, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है और इसमें 115 BAC का भी रोल आ जाता है, तो ये वाला चीज़ इंपॉर्टेंट है। दूसरा, जब वो ओपनिंग बैलेंस अगर पार्टनरशिप फर्म में अगर कैपिटल में गिफ्ट का डाला है तो वो क्रॉस मल्टीप्लाई करके जो स्पाउस के हाथ में इनकम क्लब होता है ना, 9th point अपने बुक में वो, और 10वां पॉइंट जो क्रॉस ट्रांसफर है वो भी पूछा जा सकता है। तो ये 3 पॉइंट एटलीस्ट आपको बहुत अच्छे से क्लबिंग में ध्यान में रखने हैं। और वो पार्टनर्स वाला ये जो सेकंड मैंने बताया ये तो बहुत अच्छे से समझ के रखना है। सिर्फ ओपनिंग वाला का बेनिफिट, मतलब वो बेनिफिट क्लब होता है और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का होता है ज़्यादातर क्वेश्चन में। ऐसे क्वेश्चन वो केस सिनेरियो वाले पार्ट में भर भर के डाले हैं भाई, भर भर के डाले हैं, तो वो आपको ध्यान रखना है। सेट ऑफ, सेट ऑफ में सबसे पहले देखो, सेट ऑफ तो अभी मैं रिवाइज करा सकता हूँ, सेट ऑफ में कुछ है नहीं। देखो हाउस प्रॉपर्टी का जो इंटरहेड एडजस्टमेंट है वो ध्यान रखना है और इसको क्लब करना है सेक्शन 115 BAC के साथ कि 115 BAC में ये नहीं हो पाता है। अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन वाला क्या पार्ट होता है यहाँ पे समझ के रखना है। तीसरा, owning and maintaining of race horses वाला पार्ट जो है वो ध्यान रखना है। IFOS का लॉस कैरी फॉरवर्ड नहीं हो सकता। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन सबकी मदद कर सकता है पर उसकी कोई मदद नहीं कर सकता। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन जो है वो सिर्फ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की मदद नहीं कर सकता, बाकी किसी की भी कर सकता है, बट उसकी मदद सिर्फ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। ये सब कंसेप्ट मैंने मैराथन में कवर किए हैं, ये कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है। सेट ऑफ के रिवीजन के लिए सिर्फ आपको एक घंटा भी नहीं लगेगा विद क्वेश्चन का फटाफट कैलकुलेशन।
इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी और income from other sources. Income from house property में आपको एक चीज़ ही सबसे ज़्यादा अच्छे से ध्यान रखनी है, सेक्शन 24 बी, जो इंटरेस्ट का कैलकुलेशन होता है थर्टी थाउजेंड, टू लाख या फिर अनलिमिटेड मिलेगा, और उसमें भी एक कंसेप्ट आ जाता है प्री कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट, वो पाँच साल में जो डिवाइड होता है, ये चीज़ आपको समझ के रखनी है। आईएफओएस की बात करें तो गिफ्ट, गिफ्ट में कभी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बहुत अच्छे से गिफ्ट कराया है, गिफ्ट में कभी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। दूसरा आपका डिविडेंड में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, अभी कोई कंफ्यूजन डिविडेंड में वैसे है ही नहीं। टीडीएस का जो इम्प्लीकेशन इसके साथ होता है वो आपको ध्यान रखना है। और तीसरा, तीसरा, तीसरा एक इंपॉर्टेंट चीज़ था फिफ्टी सिक्स टू सेवन बी। अगर आप क्लोजली हेल्ड कंपनी को कुछ फेस वैल्यू से कंपेयर करना होता था ना, अनलिस्टेड शेयर वगैरह देते हो वो। और एक चौथा बड़ा ही सिंपल है, वो एनहांस कंपेंसेशन पे फिफ्टी परसेंट जो मिलता है ना, ये चीज़ें आईएफओएस में आपको ध्यान रखनी है। फिर कैपिटल गेन की बात करें, कैपिटल गेन में सबके कुछ ध्यान रखना है। स्लम सेल बहुत अच्छे से कर लेना, स्लम सेल बहुत अच्छे से कर लेना। स्लम सेल पे क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि उसमें छोटा सा हल्का सा प्यारा सा अमेंडमेंट है। स्लम सेल आपको अच्छे से कर लेना है। बाकी कैपिटल गेन इंपॉर्टेंट है, अभी उसमें क्या ही पता है, ठीक है। फिर आते हैं नेक्स्ट, रिटर्न फाइलिंग वाला चैप्टर गलती से भी मत छोड़ के जाना। रिटर्न फाइलिंग चैप्टर 14 ऑफ आप, आपका मॉड्यूल, एक सेकेंड, रिटर्न फाइलिंग वाला चैप्टर आप गलती से भी, गलती से भी, गलती से भी मत छोड़ के जाना, क्योंकि अगर रिटर्न फाइलिंग वाला आप चैप्टर छोड़ते हो तो आप कंपलसरी चार मार्क्स का या तीन मार्क्स का बलिदान कर रहे हो। और इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि आप चार मार्क्स का तो लिख ही नहीं सकते। रिटर्न फाइलिंग का चैप्टर आपको हमेशा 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 क्या करना है, करके ही जाना है। उसके बाद टीडीएस, टीसीएस और एडवांस टैक्स। एडवांस टैक्स को एक बार के लिए एडवांस टैक्स के साथ इंटरेस्ट भी हो जाएगा, ये आप बी में समझ सकते हो। पर टीडीएस में कुछ सेक्शन है जो कि आपको करने ही है। 194 सी करना ही है, 194 जे करना ही है, 194 एच करना ही है, 194 आई करना ही है, 194 आई बी करना ही है, 194 पी करना ही है, 194 क्यू करना ही है, 194 ओ करना ही है, 194 एन करना ही है। बाकी सब भी करने हैं, पर ये सेक्शन के ऊपर तो पूरे चांसेस से क्वेश्चन बन ही सकते हैं। ये वाले तो खासकर कुछ एक दो टाइम के ही अमेंडेड वाले सेक्शन है, ये वाले इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ये आपको क्या करने हैं, बहुत अच्छे से करके जाने हैं, टीडीएस, टीसीएस, एडवांस टैक्स। फिर मैं आगे बात करूँ तो आपका चैप्टर आएगा कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, जिसके ऊपर क्वेश्चन बनता ही है। पूरा मैराथन डाल दिया है भाई, सब क्वेश्चन मैंने फटाफट तरीके से करा दिए हैं। एएमटी बहुत अच्छे से करके जाना, दस मिनट का कंसेप्ट है, कुछ नहीं है, दस मिनट का कंसेप्ट है। एएमटी अच्छे से करके जाना, छोड़ के नहीं जाना है। और वन वन फाइव बीएससी पे स्पेशल ध्यान रहना चाहिए, कहीं पे भी क्वेश्चन में वो मिक्स किया जा सकता है।
तो मेजॉरिटी क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है मैंने आपको बताने की कोशिश की है। इंपॉर्टेंट देखो, भविष्य कोई नहीं बता सकता, पर आपको ये चीज़ों के ऊपर क्या करना पड़ेगा, स्पेशल ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे स्पेशल ध्यान देते हो तो आपका बहुत सारा सब्जेक्ट के ऊपर क्या हो सकता है, कमांड आ सकता है, खासकर Income tax वाले पार्ट पे। और डिडक्शन की बात करें तो डिडक्शन जो है वो कहीं पे भी स्पेशली क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, कम चांस है, बट मिक्स करेंगे उसको। उसमें एटी सी सी डी बहुत इंपॉर्टेंट है, eighty double J double A बहुत इंपॉर्टेंट है, एटी डी बहुत इंपॉर्टेंट है, एटी सी में कुछ पार्ट वो इजी है बट वो कहीं कहीं पे एग्जाम में कवर होता ही है। तो ये कुछ सेक्शंस है जो कि क्वेश्चन बनते ही है इसके ऊपर। एटी डबल ई ए पे खासकर ध्यान रखना, eighty double E B, double E B पता नहीं, पर डबल ई ए को मिक्स किया जा सकता है हाउस प्रॉपर्टी के क्वेश्चन के अंदर, करेक्ट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको ABC analysis बोल सकते हो या फिर जो चीज़ों पे आपको ध्यान देना है ये है। बट मैं यहाँ पे बिल्कुल क्लेम नहीं कर रहा हूँ और ना किसी को करना चाहिए, कोई फ्यूचर नहीं दे सकता। जो क्लेम करते हैं उनको दिसंबर 21 का पेपर देखना चाहिए क्या हुआ था। बट सिंस टाइम कम है, ये चीज़ों के ऊपर अपना क्या होना चाहिए, ये बेसिकली मैं बोल सकता हूँ ए कैटेगरी टाइप। तो इसके ऊपर आपको special focus, special focus, special focus दे के ही रखना है, ठीक है। इसके साथ आपको Income tax का पूरा मैराथन डाला हुआ है, आप देख सकते हो। जीएसटी का पूरा मैराथन डाला हुआ है, देख सकते हो। केस सिनेरियो और एमसीक्यू जितना आईसीआई ने दिया था सब यूट्यूब पे सॉल्व कराया हुआ है। आरटीपी और एमटीपी दोनों सीरीज 1 एंड 2, ये सब कुछ आपका यूट्यूब पे ही मैंने करा दिया है। और आपको अब क्या चाहिए भाई, सब कुछ मेरे साइड से मैंने यहाँ पे कवर करने की पूरी कोशिश की है। साथ साथ में और डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ वीडियोस डाल रहा हूँ, जैसे आपकी और ज़्यादा मदद हो सके। तो चैनल को आप क्या कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। So thanks for watching this video. ज़्यादा टाइम आपका वेस्ट नहीं करूँगा, अभी आपका एग्जाम सबसे प्रायोरिटी पे है, तो टेक केयर।